Everyone and welcome back to enjoy bagwani. Friends तो ये देखिए गर्मियों में मेरे जितने भी गुलाब है ना, उसकी मैंने प्रूनिंग कर दी थी और कुछ खाद शेयर किया था मैंने आपके साथ। और साथ में मैंने गर्मियों की तैयारी करने के लिए ये जो है ना, मल्चिंग कर दिया है। मल्चिंग किससे किया है? जो कोकोनट जो होता है, कोकोनट के ऊपर का जो हस्क निकलता है, उसे मैंने मल्चिंग कर दिया है ताकि जो है हमारे जो जितने भी रोज़ के प्लांट है, अभी बहुत कड़ी धूप पड़ने लग गई है। तो उससे जो है ना जो कि वाटर का इवोपरेशन पानी जल्दी ना सूखे। और इस इस देखिए तो इसके बाद जो है ना ये हमारे रोज़ के प्लांट जो है कितने अच्छे से जो है ना फ्लावरिंग कर रहे हैं और एकदम ये ठंडियों से जो है ना फ्लावरिंग करते ही जा रहा है। और इस जो गुलाब की जो खुशबू है ना वो एकदम डिवाइन खुशबू है। तो इस तरीके से आप भी जो है ना अगर आपके टेरेस में गुलाब रखे हैं और फ्लावरिंग नहीं कर रहे हैं तो उसमें ना आप मेरी प्रीवियस वीडियो देख लीजिए कि इसको प्रूनिंग कर लीजिए और खाद दे दीजिए और इस तरीके से भर भर के आपकी ना गर्मियों में भी कलियाँ आएँगी और साथ में पानी ना सूखे इसके लिए इस तरीके से आप ना कोकोनट हस्क या फिर पीनट सेल्स होते हैं या फिर कुछ भी जो थर्माकोल जो होते हैं उसे ना अपनी मिट्टी की मल्चिंग कर दीजिए। और साथ में जितने भी मैंने जीनिया के पौधे लगाए थे उसमें ना बहुत अच्छे से कलियाँ बनने लगी है। तो फ्रेंड्स ये देखिए इतने सारे मैंने जीनिया जो है ना इस साल जो है ना, जीनिया ही मेरे गार्डन में बहुत ज़्यादा खिलने वाला है। और साथ में मैंने एक और जो है ना मोगरा का प्लांट तैयार कर लिया है। और ये देखिए मेरे पास गमलों की कमी हो गई तो इस तरीके से आपके भी किचन वेस्ट से जो प्लास्टिक निकलती है ना उसको आप रीयूज़ करके इसमें मोगरा लगा सकते हैं। और इसको जो है ना फिर जहाँ पर जब ये खिलने लग जाएगा, ये तो मैंने कल ही लगाया है और देखिए प्रॉपर धूप में मैंने रखा है और इसकी जो है ना कटाई जो है ना प्रूनिंग कर दी है, जो प्रूनिंग जो है वो सॉफ्ट प्रूनिंग करनी करनी है। और ये देखिए ये जितने भी मेरे जीनिया हैं इनको फुल सन में मैंने रख दिया है क्योंकि इनको जब ट्रांसप्लांट करी थी तो छाया में रखी थी और फुल सन में रख दिया है और इसमें देखिए कलियाँ बनना चालू कर दिए। तो चलिए ज़्यादा लेट ना करते हुए हम अपने वीडियो की तरफ चलते हैं और देखते हैं कि अजवाइन का प्लांट को बहुत ही आसानी से कैसे लगा सकते हैं। फ्रेंड्स तो ये देखिए ये मेरा अजवाइन का प्लांट है और इसमें जो है ना अपना फूल जो है ना बनने लग गया है। तो इसकी देखिए फूल फ्लावर्स भी कितनी खूबसूरत होती है। और अजवाइन का प्लांट जो होता है ना वो आपके हार्ट के लिए बहुत अच्छा होता है, डाइजेशन के लिए बहुत अच्छा होता है। और इसकी जो पत्तियाँ हैं ना उसको आप ऐसे ले लेके ना जो चीला बनता है या फिर रोटी होता है उसमें आटा में सान के या फिर सब्जियों में, सलाद में या फिर सूप्स में इसको आप यूज़ कर सकते हो। और इसकी जो पत्तियाँ होती है ना एकदम गद्देदार होती है और अपने अंदर ये पानी स्टोर करके रखता है। और इसको फ्रेंड्स लगाना बहुत आसान है, आपको कहीं भी मिल जाए ना अजवाइन का प्लांट तो इसको आप लेके आ जाइए। और इसको जो है ना एकदम धूप वाले एरिया में रखेंगे तो एकदम कड़ी धूप में भी ये चलता है और ये छाँव में भी चलता है। तो और ये बहुत जो है ना हरा आपके घर गार्डन में अगर आप खा भी नहीं रहे तो भी एक सो प्लांट की तरह ग्रीनरी ऐड करता है। और देखिए इसमें फाइनली एक जो है ना फ्लावर भी बनना चालू हो गया है। तो फ्रेंड्स इसको प्रोपोगेट करना बहुत ही आसान है और इसके लिए आपको कुछ नहीं करना है। एक छोटी सी कहीं भी आपको ये मिल जाए, चाहे कहीं भी आप घूमने गए हैं कहीं भी मिल जाए, तो आप क्या करिए, एक छोटी सी जो है ना इधर से हम ले लेते हैं। ये देखिए एक छोटी सी, इतनी छोटी सी जो है ना कटिंग आप ले लीजिए और इसको कुछ नहीं करना है, इसकी लोअर लिप्स निकाल लीजिए। तो देखिए मेरा तो पहले से ही लोअर लिप्स निकला हुआ है, तो मैं क्या करूँगी इसका लोअर लिप्स निकालने के बाद फ्रेंड्स, और इसको कहीं आपको ना छाएँ धूप ये सब लगाने की ज़रूरत नहीं है। आपको जैसी भी मिट्टी मिले ना, भुरभुरी मिट्टी मिले तो ज़्यादा अच्छा है। और ऐसे करके किसी भी गड्ढे में ना आप उंगली घुसा के उसमें होल बना लीजिए, क्योंकि इसकी जो है ना जो स्टेम होती है वो सॉफ्ट होती है, तो आप इसको अंदर घुसाएंगे ना तो ये जो है ना टूटने का जो है या फिर गलने का चांसेस रहता है। और इसकी ये लीव्स भी मैं निकाल देती हूँ और इस तरीके से आप दबा दीजिए। और पानी अगर आपका जो ये जो है मिट्टी जो मॉइस्ट है तो आपको पानी देने की भी ज़रूरत नहीं है, ऐसे ही रहने दीजिए। और देखिएगा कि पाँच दिन के बाद ही ना जो है आपके जड़ बन जाएंगे और दस दिन के मतलब विदिन जो है ना दस दिन के अंदर बढ़ने के बाद जब एक बार इसमें रूटिंग हो जाएगी ना तो इस तरीके से जो है ना आपके अजवाइन का प्लांट है बहुत सुंदर लगता है, बहुत ही आसानी से लगने वाला प्लांट है और हेल्थ वाइज तो बहुत अच्छा प्लांट है। और सबको अपने घर में जो हेल्दी प्लांट होते हैं, जो हमारे सेहत के लिए अच्छे होते हैं, उसको तो ज़रूर रखना चाहिए। तो फ्रेंड्स आई होप आज की वीडियो आपको ajwain plant पे अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिए। तब मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक थैंक यू, बाय.